दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा ले।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel government jobs Gyan पर। दोस्तों आज है 3 मई 2020। एक बार फिर से हम आपके लिए पांच बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आए हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज है, मेल फीमेल बोथ अप्लाई कर सकते हैं। आठवीं, दसवीं, बारहवीं डिग्री, डिप्लोमा और भी अन्य योग्यताओं से आप अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि किन किन विभागों के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या पोस्ट वाइज eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की नोटिफिकेशन की Pdf डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं आज की पांच बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। वन विभाग के अंतर्गत Forest Guard वन रक्षक की बड़ी भर्ती निकली है। तीन सौ उनतालीस नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी इक्कीस हज़ार चार सौ से बयालीस हज़ार है। बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा मिनिमम अठारह वर्ष है, मैक्सिमम सत्ताईस, तीस और बत्तीस वर्ष है अलग अलग कैटेगरी के लिए। जनरल या ओबीसी के लिए एक सौ बीस रुपये शुल्क है। जो बाकी की कैटेगरी है उनके लिए पैंतालीस रुपये शुल्क है। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट, फिजिकल और मेडिकल के आधार पे। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। कर्नाटका जॉब लोकेशन है। K F D recruitment dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। डेट की अगर बात की जाए तो कोविड नाइन्टीन कोरोना के चलते लास्ट डेट एक्सटेंडेड कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की उससे पहले पंद्रह अप्रैल थी, उसके बाद इसको एक्सटेंडेड कर दिया गया, उसके बाद इसको पंद्रह मई कर दिया गया। एक बार फिर से इस भर्ती की लास्ट डेट कोविड नाइन्टीन के चलते एक्सटेंडेड कर दी गई है, जो कि पंद्रह जून दो हज़ार बीस है। जी हाँ दोस्तों, अब आप इस भर्ती के लिए पंद्रह जून दो हज़ार बीस तक लॉकडाउन के बाद भी आवेदन कर सकते हो। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी इसी तरह से सत्रह अप्रैल थी पहले, उसके बाद अठारह मई, इसको भी बढ़ाकर अब सत्रह जून दो हज़ार बीस कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है कोऑपरेटिव सर्विस कमीशन में। सहकारी सेवा आयोग के अंतर्गत यह भर्ती निकली है। पोस्ट है clerk, banking assistant, assistant manager, assistant cum cashier cum supervisor, account assistant, junior office assistant, field supervisor, junior assistant की वेरियस वैकेंसीज है। सैलरी Clerk के लिए इक्कीस हज़ार पाँच सौ उनसठ है, Banking Assistant के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचानवे है, Assistant Manager के लिए सत्रह हज़ार पाँच सौ बाईस है, Assistant cum cashier cum supervisor के लिए उन्नीस हज़ार सैंतालीस है, Account Assistant के लिए पच्चीस हज़ार छः सौ चालीस है, Junior Office Assistant के लिए अट्ठाईस हज़ार सात सौ आठ है, Field Supervisor Junior Assistant के लिए बीस हज़ार है। डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा अट्ठारह मिनिमम है, मैक्सिमम चालीस और पैंतालीस वर्ष है। दो सौ रुपये you are O B C के लिए शुल्क है, एस सी एस टी के लिए चालीस है, जो कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो।
ऑनलाइन एग्जाम से इसमें आपका चयन किया जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। वेस्ट बंगाल जॉब लोकेशन है। W B C S C dot O R G dot in portal से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। कोविड नाइन्टीन के चलते इस भर्ती की भी लास्ट डेट एक्सटेंडेड कर दी गई है। सबसे पहले 3 अप्रैल थी, उसके बाद एक्सटेंडेड करके 30 अप्रैल किया गया। एक बार फिर से कोविड नाइन्टीन के चलते इस भर्ती की लास्ट डेट 31 मई 2020 कर दी गई है। अब आप इस भर्ती के लिए भी 31 मई 2020 तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। पोस्ट है scientist B, junior scientific assistant, senior technician, data entry operator grade second, junior technician, junior laboratory assistant, lower division clerk, attendant, multitasking staff की वेरियस वैकेंसीज है। Scientist B के लिए छप्पन हज़ार सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ सैलरी है। Junior scientific assistant, senior technician के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ है। Data entry operator, junior technician के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ है। Junior laboratory assistant, lower division clerk के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ है। Attendant MTS के लिए अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ है। Tenth twelfth I T I degree diploma से आप अप्लाई कर सकते हो। अठारह से पैंतीस वर्ष आयु सीमा है। आवेदन शुल्क की जानकारी कैटेगरी वाइज आप नोटिस से चेक कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट या स्किल या ट्रेड टेस्ट या इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। दिल्ली जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। C P C B dot N I C dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट होंगे 5 मई 2020 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 25 मई 2020 है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड में। डब्ल्यू सी एल में Graduate Apprentice और Technician Apprentice की भर्ती निकली है। 303 वैकेंसीज है। Graduate Apprentice के लिए 9000 सैलरी है, जबकि Technician Apprentice के लिए 8000 सैलरी है। डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। ऑर्गेनाइजेशन रूल के अकॉर्डिंग आयु सीमा तय की जाएगी। कोई भी शुल्क जमा नहीं करना होगा। बिना एग्जाम बिना इंटरव्यू की भर्ती है, मेरिट से सीधा चयन किया जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। नागपुर महाराष्ट्र जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। Western coal dot in portal से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। स्टार्टिंग डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 5 मई 2020 है, लास्ट डेट 19 मई 2020 है। उसके बाद दोस्तों जो फाइव और लास्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पब्लिक सर्विस कमीशन में, लोक सेवा आयोग में Assistant Engineer AE की भर्ती निकली है। 255 वैकेंसीज है। लेवल 9 के अंतर्गत सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बी बी टेक अप्लाई कर सकते हैं। 21 से 37 मेल के लिए और 21 से 40 फीमेल के लिए आयु सीमा है। जनरल कैंडिडेट्स के लिए सात सौ पचास रुपये शुल्क है। S C S T P H women candidate जो बिहार स्टेट के हैं उनके लिए दो सौ रुपये है। पेमेंट आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से ऑनलाइन कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटर्न एग्जाम और इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। बिहार जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। B P S C dot B H dot N I C dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट होंगे 4 मई 2020 से। लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन की 18 मई है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट 25 मई 2020 है।
ऑनलाइन सबमिशन की लास्ट डेट 2 जून 2020 है। ऑनलाइन फॉर्म की हार्ड कॉपी सेंड करने की लास्ट डेट 10 जून 2020 है। तो दोस्तों ये थी आज के यानी कि 3 मई 2020 की टॉप 5 भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको भिन्न भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की नोटिफिकेशन की पीडीएफ सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। लिंक यहीं पर प्रोवाइड किए गए हैं। आवेदन करने के लिए भी यहीं पर आपको लिंक दिए गए हैं। आप किसी भी भर्ती के लिए डायरेक्टली यहीं से आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी भी अपडेट अपलोड करते हैं।